नमस्ते। आज की कहानी का शीर्षक है बनारस में जन्मी अनोखी प्रेम कहानी। फरवरी का वो आखिरी दिन था। उसी की शाम जितेश का मन बनता है कि चलो एक बार बनारस घूम के आया जाए। वैसे आमतौर पर फरवरी का महीना तो प्यार का महीना कहते हैं लोग, पर जितेश के लिए क्या जनवरी क्या फरवरी, वो राधा कृष्ण की भक्ति में मग्न रहता था। उन्हीं की याद में वो सुबह जागता था और उनको सोच के ही उसकी शाम होती थी। पर विधि का खेल, उसको क्या पता कि वो कृष्ण भक्त अब इस मार्च में बनारस में किसी राधा की याद में खोने को परिपक्व होने वाला है। तो उसी शाम को वो चार बाग रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ के बनारस के लिए रवाना होता है और मस्ती करते हुए बनारस पहुंच जाता है। और फिर वही कैंट के पास एक होटल में रूम लेके रुक जाता है। वह भारत के सबसे पुराने सांस्कृतिक शहर में पहुंचकर खुद को बड़ा खुदकिस्मत और गौरवान्वित महसूस कर रहा होता है। और यही सब सोचते हुए राधा रानी के भजन करते हुए वह सो जाता है। और सुबह जब उसकी आँख खुलती है तो सूरज निकल चुका होता है और मौसम भी बड़ा सुहावना होता है। अब वह उत्साहित होकर उन चौरासी घाटों की तरफ लालायित होता है जिनको अभी तक सिर्फ उसने पढ़ा और सुना था। फिर वह स्नान ध्यान करके अब होटल से बाहर निकलता है और थोड़ी दूर पैदल चलने के बाद ऑटो से वह काशी विश्वनाथ मंदिर के पास पहुंचकर नमन करते हुए घाटों की तरफ बढ़ता है। वहाँ की मनोहर छटा देखते बन रही थी। सच में बनारस की गलियां अद्भुत थी। वहाँ अपार जनसैलाब उमड़ा था। देश विदेश से भारी मात्रा में लोग आए हुए थे, रमणीय दृश्य का लुत्फ उठा रहे थे। अंततः जितेश दशाश्वमेध घाट पर पहुंच जाता है, जो कि बनारस का सबसे प्रसिद्ध घाटों में से एक है। और वह वहां से मां गंगा के उन किनारों को निहारने लगता है। तभी अचानक वो पाता है कि उसे पीछे से किसी की ठोकर लगी है और जब तक वह कुछ समझ पाता है तब तक वह गिर चुका होता है। और जब वह खुद उठ के देखता है तो उसके पास में एक बहुत ही सुंदर लड़की उसी के पास में गिरी पड़ी होती है। और जब तक वह बोलने को सोचता है तब तक वो लड़की खुद बोल उठती है कि माफ़ कीजिएगा, आपको कोई चोट तो नहीं लगी। तो फिर अपना नाम रिया बताते हुए कहती है कि मैं बनारस पहली बार आई हूँ, वो भी अपने घर वालों से छुपा के, क्योंकि मेरा बनारस घूमने का मन कई वर्षों से था और मेरे घर वाले मुझे आने नहीं दे रहे थे, तभी मुझे छुप के आना पड़ा। और आते ही जब मैंने इतने सुंदर और विहंगम दृश्य को देखा तो मैं सपने में खो गई और मेरा पैर फिसल गया, तभी मेरी वजह से आप भी गिर गए। रिया ने अपनी सारी कहानी और गलती बता डाली। पर जितेश तो जैसे लग रहा कहीं गुम सा हो गया और वह सोचने लगा कि कहीं ये कृष्ण का भेजा हुआ कोई तोहफा तो नहीं। यही सब कल्पनाएं करते हुए वह खुद को उसके साथ घाटों का आनंद लेते हुए स्वप्न देखने लगा। तभी रिया उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाती है और पूछती है, क्या आप मुझे माफ़ नहीं करेंगे? तब जितेश दिवा स्वप्न से बाहर आता है और कहता है कि इसमें माफ़ करने की क्या बात, कोई बात नहीं, या तो बस एक संयोग था हमारे और आपके मिलन का।
यह सुन के रिया बहुत खुश होती है और फिर दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हुए घाट के किनारों की तरफ चल देते हैं और चर्चा करते हैं कि क्या सुखद संयोग है कि मैं भी यहाँ अकेले घाट टहलने आया था कि आपसे मुलाकात हो गई। फिर दोनों अस्सी घाट तक टहलते हुए जाते हैं और साथ में करीब चार से पाँच घंटे बिताने के बाद गंगा स्नान करके बाबा काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करते हैं और अपनी अपनी मनोकामनाएं मांगते हैं। अब शाम की गंगा आरती में दो घंटे का समय था और दोनों आरती को देखने के लिए काफ़ी उत्साहित थे। तब तक के लिए वह दोनों एक घाट के किनारे बैठ जाते हैं और वह पे उस घाट से आ रही ठंडी हवा में बातें कर रहे होते हैं। तभी जितेश के मन में रिया को लेकर प्रेम उमड़ने लगता है, जो कि उसके मन में उसी संयोग से घर करने लगा था। वहीं जितेश जो भक्ति के अलावा कुछ नहीं जानता था, अब वह निश्चल प्रेम की अनुभूति कर रहा था और उसको रिया में अपनी राधा दिख रही थी। रिया भी बड़े नरम स्वभाव की लड़की थी। वह जितेश को अपनी बातें बता रही थी। वह वाचाल थी और बहुत ही मीठा बोलती थी। तभी जितेश का उस गंगा किनारे बिखरी मनोहर छटा में रिया को अपने दिल की बात बताने का मन करता है और जितेश बिना हिचकिचाहट के अपनी बात बता देता है। पर रिया भी मन ही मन जितेश में खो चुकी है, पर वह इस बात का आभास जितेश को नहीं होने दी थी। पर जब जितेश अपनी बात रिया को बताता है तो रिया अचंभित होने सा नाटक करती है और कहती है कि ये क्या होता है। तब जितेश भी सोचता है कि ये क्या किया मैंने इसको बता के, अब तो ये मेरी दोस्त भी नहीं रहेगी। परंतु वह तो रिया बस ऐसे ही जितेश को डरा रही थी और जोर से हंसते हुए कहती है, ए आप डर गए ना। और यही कहते हुए वह उसको गले लगा लेती है और दोनों सदा के लिए एक दूसरे के हो जाते हैं। इन उनका इश्क बनारस में हुआ और यह इश्क इश्क बनारसिया नाम से प्रसिद्ध हुआ। ध्यान रखिएगा, इश्क बनारसिया। आप कमेंट बॉक्स में बताएं बनारस किस किस को पसंद है और ये प्रेम कहानी कैसी लगी। क्या उन दोनों का प्रेम सार्थक था? इसका उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। धन्यवाद, आपका आभार कहानी सुनने के लिए।